नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Prem ki Shakti में। दोस्तों, होली का त्योहार आने में कुछ ही दिन शेष हैं। इस साल 7 मार्च को होलिका दहन होगा और अगले दिन 8 मार्च को गुलाल वाली होली खेली जाएगी। ज्योतिष के अनुसार होलिका दहन की पूजा करते समय हमें कुछ बातों का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। होलिका दहन में किसी भी तरह की गलतियां आपको जीवन भर के कष्ट में डाल सकती हैं। इस वीडियो के माध्यम से यही सब मैं आपको बताने वाली हूँ कि पूजा करते समय आपको कौन सी सावधानियां बरतनी हैं। होलिका दहन से पहले माँ होली की पूजा की जाती है। सूर्योदय से पहले स्नान करके साफ वस्त्र पहने। जहां आपने होली की स्थापना की है वहां पर अक्षत, माला, हल्दी, फूल और सात प्रकार के अनाज, यह सब होलिका मैया को अर्पित करें। साथ ही भगवान नरसिंह की भी पूजा करें और धूप दीप जलाएं। होलिका की सात परिक्रमा करें और होलिका दहन के समय आग में जौ और चावल जरूर डालें। इससे आपके ऊपर माँ लक्ष्मी जी की कृपा हमेशा ही बनी रहेगी। और होलिका दहन के दिन किसी को उधार पैसे ना दें, कोई भी पैसों का लेन देन ना करें और इस दिन सफेद चीजों को ना खाएं, इससे शरीर में नकारात्मक शक्ति का वास होता है। होलिका दहन के दिन आम, बट और पीपल की लकड़ियों को ना जलाएं। इस दिन भूल कर भी अपनी माँ का अपमान ना करें, इससे आपको भारी नुकसान झेलना पड़ सकता है। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही और आगे ऐसे ही वीडियोज के लिए जुड़े रहें हमारे चैनल Prem ki Shakti में। धन्यवाद।